Hello friends, English with K K में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं use of for and since. For और since का जो बेसिकली मीनिंग होता है वो होता है से। जैसे कि वो दो घंटे से खेल रहा है, वो सुबह से दौड़ रहा है, वह चार घंटे से ऐसे लिख रहा है, वह सुबह से जॉगिंग कर रही है। इसका मतलब पास्ट के किसी भी टाइम से कोई काम स्टार्ट हुआ हो और वह अभी तक प्रोसेस में हो, यानी अभी तक जारी हो, तो उस केस में हम फॉर और since लगाकर उस काम को, उस ड्यूरेशन को डिनोट करते हैं। इसको हम एक एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि फॉर और since का यूज़ कहाँ कहाँ हम कर सकते हैं। क्या tense के जितने भी एक्शंस होते हैं, क्या हम सभी में फॉर और since का यूज़ कर सकते हैं या फिर कुछ ही एक्शंस में हम फॉर और since का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, we use for and since only in perfect और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, यानी कि हम फॉर और since का यूज़ केवल परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में ही कर सकते हैं। ऐसा क्यों? क्यों हम परफेक्ट और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में ही फॉर और since का यूज़ कर सकते हैं? क्योंकि जो परफेक्ट होता है, परफेक्ट मतलब कोई काम स्टार्ट हुआ और वो प्रेजेंट से रिलेट कर रहा है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस मतलब क्या? कोई काम पास्ट में स्टार्ट हुआ और वह अभी तक चल रहा है। इसका मतलब कुछ काम हुआ और अभी कुछ काम चल रहा है, यानी कि काम का कुछ पार्ट खत्म हो चुका है और अभी कुछ पार्ट हो रहा है। तो उस स्थिति में हम फॉर या since को यूज़ करके डिनोट करते हैं कि कुछ काम खत्म हो चुका है और कुछ काम अभी जारी है। जैसे कि अगर हम एक एग्जाम्पल लें, जैसे कि I am going to school, मैं स्कूल जा रही हूँ या मैं स्कूल जा रहा हूँ। ये जो सेंटेंस है, इस सेंटेंस में काम क्या हो रहा है? स्कूल जाने का। तो उस टाइम पे जब कोई भी बच्चा स्कूल जा रहा है तो क्या वो थोड़ा गया होगा या अभी और जाएगा? मतलब ये जो है ना, ये क्या दिखाता है? ये कॉन्टिन्यूअस है। और कॉन्टिन्यूअस क्या दिखाता है? कॉन्टिन्यूअस दिखाता है कि कोई भी काम अभी प्रोसेस में है, अभी चल रहा है, ना ही उसका कोई पार्ट अभी ख़त्म हुआ है और ना ही बचा है, वो अभी जारी है। तो इस, इस टाइम पे हम फॉर और since का यूज़ नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर हम दूसरा एग्जाम्पल देखें, जैसे कि I have I have been playing cricket for two hours, यानी कि मैं दो घंटे से क्रिकेट खेल रहा हूँ या क्रिकेट खेल रहा हूँ, खेल रही हूँ। इसका मतलब क्या, क्रिकेट खेलना किसी एक पॉइंट ऑफ टाइम पे स्टार्ट हुआ और क्रिकेट खेलने का प्रोसेस अभी तक जारी है। इसका मतलब क्रिकेट जब वो बच्चा खेल रहा होगा तो उसने कुछ क्रिकेट का पार्ट खेल लिया होगा और कुछ क्रिकेट का पार्ट वो खेल रहा होगा। इसका मतलब कुछ काम हो गया है और कुछ काम होने वाला होगा। तो उस टाइम पे हम यूज़ करेंगे फोर या since का। लेकिन इस, ये ऐसा कुछ सेंस नहीं दे रहा है, इसलिए इसमें हम फोर या since का यूज़ नहीं करेंगे। लेकिन ये जो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है इसमें हम करेंगे, क्योंकि इसमें कुछ काम जो हुआ है वो परफेक्टली हो चुका है और कुछ कॉन्टिन्यूअस है, यानी परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस है। देखिए since एंड for का यूज़, इसका मतलब क्या होता है? मतलब देखिए, यानी कि ये मान लीजिए कोई पास्ट टाइम है, यानी भूतकाल का कोई समय है, इसके इस बिंदु से, ये बिंदु कुछ भी हो सकता है, ये सुबह हो सकता है, शाम हो सकता है, बचपन हो सकता है, या फिर कुछ भी हो सकता है। इस टाइम पे कोई काम स्टार्ट हुआ और ये अभी तक चल रहा है, यानी कि ये जो पॉइंट है वो प्रेजेंट है। इसका मतलब ये प्रेजेंट तक काम जारी है और ये जो पॉइंट, पॉइंट ऑफ टाइम से जो काम स्टार्ट हुआ और ये प्रेजेंट तक अभी जो जारी है, इस कंडीशन में हम since और for का यूज़ करते हैं। Since का यूज़ दूसरे कॉन्सेप्ट के साथ होता है, for का यूज़ दूसरे कॉन्सेप्ट के साथ होता है, लेकिन हम, हमें ये समझना होगा कि आखिर इसका मतलब होता क्या है। तो इसका मतलब होता है पास्ट के किसी पॉइंट से कोई काम स्टार्ट हुआ और प्रेजेंट के अभी पॉइंट, जो प्रेजेंट टाइम है, अभी तक चल रहा है, तो उस स्थिति में हम since या for का यूज़ करेंगे। इसको कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे I know him for five years, मैं उसे पाँच साल से जानती हूँ। तो देखिए ये कैसा सेंटेंस है, ये प्रेजेंट एंड डेफिनिट का सेंटेंस है। तो आप किसी को पाँच सालों से जानते हैं, किसी को जानना, किसी को जानना कोई एक्शन नहीं होता है। इसका मतलब आप ऐसा नहीं कह सकते हैं कि आपने किसी को थोड़ा देर जान लिया अब उसे नहीं जानेंगे या फिर उसे और जानेंगे, या तो आप किसी पर्सन को एकदम अच्छी तरीके से जानेंगे या बिल्कुल नहीं जानेंगे। तो इस कंडीशन में हम for या since का यूज़ नहीं करेंगे।
दूसरा सेंटेंस है I am knowing him for five years मैं उसे पाँच सालों से जान रही हूँ। मैं उसे पाँच सालों से जान रही हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि आप बाद में चल के उसे जानना बंद कर देंगे या फिर उसे आपने थोड़ा जान लिया। इस कंडीशन में भी हम फोर या since का यूज़ नहीं करेंगे। अब देखिए I have known him for five years मैं उसे पाँच सालों से जा, जान, मैंने उसे पाँच सालों से जाना है। देखिए, पाँच सालों से जाना है मतलब कि आप मान लीजिए कोई पर्सन है, पाँच सालों से आप उसे जानते हैं या जाना है, इसका मतलब आप उसे जानते हैं, आप उसके बारे में जानते हैं। आप मान लीजिए किसी से बोल रहे हैं कि मैं उसे जानती हूँ अच्छे तरीके से, या फिर मैं उसे, मैंने उसे जाना है, वो बहुत अच्छा लड़का है या लड़की है। इसका मतलब आप किसी की क्वालिटी बता रहे हैं, एबिलिटी बता रहे हैं, आप किसी को एक्सप्रेस कर रहे हैं कि हाँ मैं उसे जानता हूँ। तो इसमें कॉन्टिन्यूअस जो मीनिंग है, कॉन्टिन्यूअस मीनिंग हिडन है, छुपा हुआ है। इस कंडीशन में आप फोर या since का यूज़ कर सकते हैं। ये परफेक्ट, ये परफेक्ट tense है, इसमें कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस हिडन है। ये दूसरा सेंटेंस देखते हैं, I have lived here for five years. मैं यहाँ पाँच सालों से रह रही हूँ या मैं यहाँ, मैंने यहाँ पाँच सालों से रहा है। तो इस कंडीशन में इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब कि आप कोई ऐसा प्लेस है जहाँ आप पाँच सालों से रह रहे हैं, आप पाँच सालों से यहाँ रह रहे हैं, यानी कि कुछ टाइम आपने स्पेंड कर लिया है और ऐसा नहीं है कि आप नहीं रहेंगे, आप आगे रहेंगे। हो सकता है कि आप नहीं भी रहें, लेकिन ये भी हो सकता है कि आप रहें। मतलब ऐसा होता है ना, आप जैसे कि कोई ऑफिस है तो आप बोलेंगे कि मैंने इस ऑफिस में पाँच साल तक काम किया है, यानी कि उस टाइम से लेके अब तक आपने पाँच साल तक काम किया है। आप इस घर में उस टाइम से लेके अब तक पाँच सालों से रह रहे हैं, तो इसमें कॉन्टिन्यूअस प्रोसेस हिडन है। तो इस कंडीशन में हम since और for का यूज करेंगे। He has been sleeping for five hours. वह दो घंटों से सो रहा है, सॉरी वह पाँच घंटों से सो रहा है। इसका मतलब सोने का काम पाँच घंटों से जारी है। इसका मतलब उसने आ, पास्ट में सोने का काम स्टार्ट किया और प्रेजेंट में अभी तक सोने का काम जारी है। तो इस स्थिति में भी हम फोर और since का यूज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं use of since.
Since का यूज़ हम कहाँ करते हैं? Since का यूज़, since का मतलब क्या होता है? Since का यूज़ हम उस टाइम पे करते हैं जब कोई काम पास्ट के पॉइंट से स्टार्ट हुआ हो। पॉइंट मतलब क्या? पॉइंट यानी कोई बिंदु, चाहे वो आपके टाइम का बिंदु हो, जैसे कि सुबह से, शाम से, सोमवार से, दोपहर से, मंडे से, संडे से, या फिर कोई आपके लाइफ का टाइम हो, जैसे बचपन से, बुढ़ापे से, ऐसा मतलब कोई आपके पॉइंट हो, वो लाइफ का या टाइम का पॉइंट हो, और तब से लेके अब तक यानी प्रेजेंट तक वो काम जारी हो, उसे हम since से डिनोट करते हैं। जैसे कि he has watched three movies since yesterday. इसका मतलब उसने यस्टरडे यानी कल से तीन मूवीज देखी। तो आप देखिए ये जो कल है, कल टाइम का एक बिंदु है, यानी कि कल एक समय था जो बीत गया, उस टाइम से लेके आप अभी तक तीन मूवी देख चुके हैं। इसका मतलब ये एक पॉइंट ऑफ टाइम है, यस्टरडे एक पॉइंट ऑफ टाइम है, पास्ट का एक पॉइंट ऑफ टाइम है। I have been writing an essay since morning, यानी कि मैंने सुबह से, मैं सुबह से एक ऐसे लिख रही हूँ, या कि यानी कि मैं सुबह से एक निबंध लिख रही हूँ। इसका मतलब निबंध लिखना सुबह से चालू हुआ, आपने निबंध का कुछ पार्ट लिखा होगा और कुछ पार्ट अभी लिख रहे होंगे, तो आप बोलेंगे कि मैं सुबह से एक निबंध लिख रही हूँ। इसका मतलब सुबह से कुछ तो काम हुआ होगा ना, कुछ काम हुआ होगा और अभी कुछ काम बाकी होगा जिसे आप पूरा करेंगे, तो उस टाइम पे हम since का यूज़ करेंगे। तो देखिए मॉर्निंग, मॉर्निंग यानी सुबह, सुबह आपके टाइम का यानी कि टाइम यानी आपका जो समय है उसका एक पॉइंट है, यानी सुबह, सुबह में आपने सुबह दिन के किसी एक टाइम, और वो टाइम क्या है सुबह, आपने कोई काम स्टार्ट किया और आपने उसे अभी तक आप उसे कर रहे हैं, तो उस केस में हम since का यूज़ करते हैं। बेसिकली बच्चे पॉइंट ऑफ टाइम में और ड्यूरेशन में कंफ्यूज होते हैं। देखिए पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब क्या होता है? पॉइंट मतलब होता है बिंदु, यानी कि बिंदु यानी कि एकदम कोई एग्जैक्ट टाइम पे कोई स्टार्ट हुआ हो, जैसे कि सुबह से, ये एक बिंदु है, दिन का पॉइंट है, बचपन से, यानी ये लाइफ का एक पॉइंट है, लाइफ का, लाइफ का एक स्टेज है। इस स्टेज पे, इस पॉइंट पे आपने कोई काम करना स्टार्ट किया, ये होता है पॉइंट ऑफ टाइम। और ड्यूरेशन क्या होता है? ड्यूरेशन यानी होता है अंतराल।
जिसमें कोई गिनती हो, जैसे दो घंटे से, चार हफ्तों से, पाँच महीनों से, ये होता है ड्यूरेशन। बच्चे पॉइंट ऑफ टाइम और ड्यूरेशन में कंफ्यूज रहते हैं, तो ये याद रखना है कि पॉइंट ऑफ टाइम क्या होता है। जैसे बचपन से, सुबह से, कल से, शाम से, 2019 से, 2020 से, मई से, सोमवार से, चार बजे से, पाँच बजे से, ये सब क्या है, ये पॉइंट ऑफ टाइम है। लेकिन अगर ड्यूरेशन की बात करें, एक ड्यूरेशन जिसमें गिनती हो कि आपने कितने घंटे काम किया है, कितने महीने, कितने साल, तो उसे बोलते हैं ड्यूरेशन। जैसे दो घंटे से, चार घंटे से, पाँच महीनों से, छः साल से, ये होता है ड्यूरेशन। तो आई होप ये पॉइंट ऑफ टाइम और ड्यूरेशन वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। देखिए since का यूज़ हम किन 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 टाइम पे करते हैं, जैसे बचपन से, इसमें since का यूज़ होगा, since चाइल्डहुड, सुबह से since मॉर्निंग, कल से since यस्टरडे, शाम से since इवनिंग, 2000 या 2020 से since 2019 या since 2020 मई से, सोमवार से, चार बजे से। तो ये सारा जो है वो पॉइंट ऑफ टाइम है। अब देखिए, अब आता है यूज ऑफ फोर। फोर का यूज हम कहाँ कहाँ करते हैं। देखिए, ये तो हो गया था पॉइंट ऑफ टाइम का कॉन्सेप्ट, यानी कि since जो था वो पॉइंट ऑफ टाइम था, यानी इस बिंदु से काम चालू हुआ और वो अभी तक, यानी इस बिंदु यानी प्रेजेंट तक चल रहा है। जो फोर होता है वो इसी इसी जो दो पॉइंट है, यानी past point point of time और प्रेजेंट पॉइंट ऑफ टाइम, इसका जो अंतराल होता है, जो ड्यूरेशन होता है, इसका जो आंसर होता है, उसमें हम यूज करते हैं फोर को। जैसे कि मान लीजिए पास्ट पॉइंट ऑफ टाइम से कोई काम स्टार्ट हुआ, प्रेजेंट तक चल रहा है, वो तो अलग बात है कि ये पॉइंट ऑफ टाइम है, लेकिन अगर हम इसे ड्यूरेशन में गिने तो कुछ तो ड्यूरेशन हुआ होगा, चाहे वो चार महीने हुआ हो, चाहे वो पाँच महीने हुआ हो, चाहे वो छः साल हुआ हो या दो घंटे हुआ हो, लेकिन कुछ तो ड्यूरेशन हुआ होगा। तो उस ड्यूरेशन को यानी उस अंतराल को हम फोर से डिनोट करते हैं। जैसे कि मान लीजिए सुबह से लेके शाम तक आपने कोई काम किया, तो सुबह से लेके शाम तक कुछ घंटे तो ज़रूर हुए होंगे। मान लीजिए वो कुछ घंटे पाँच घंटे हैं, तो आप पाँच घंटे में फोर का यूज़ करेंगे, लेकिन सुबह से सुबह से में आप क्या यूज़ करेंगे, since का। सुबह से में आप since का यूज़ करेंगे, लेकिन सुबह से लेके जो अभी तक काम हुआ है, मान लीजिए वो पाँच घंटे हुआ है, तो पाँच घंटे में आप फोर का यूज़ करेंगे। मान लीजिए बचपन से लेके अब तक, मान लीजिए आप बचपन से लेके अब तक आप एक गाना गा रहे हैं, तो मान लीजिए बचपन से लेके अब तक, मान लीजिए पंद्रह साल हो गया। तो बचपन से में हम since का यूज़ करेंगे, लेकिन जो ये पंद्रह साल, जो ये ड्यूरेशन निकल के आया है ना, उसमें हम फोर का यूज़ करेंगे। यानी कि जो ड्यूरेशन, जो आंसर निकल के आता है, जो उसका मेन पार्ट निकल के आता है, उसमें हम फोर का यूज़ करते हैं। और जो उसका पॉइंट होता है, जिस पे वो काम करना शुरू हुआ, उसमें हम since का यूज़ करते हैं। इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे I have been watching movie for two hours, यानी कि मैं दो घंटे से मूवी देख रहा हूँ या देख रही हूँ। तो देखिए, किसी ने जो है काम मूवी देखना स्टार्ट किया, मान लीजिए यहाँ से स्टार्ट किया और यहाँ तक वो मूवी देख रही है, और ये जो ड्यूरेशन है वो दो घंटे का है, तो इस कंडीशन में हम फोर का यूज करेंगे। She has been cooking here for four year, यानी कि वह चार सालों से यहाँ खाना पका रही है। तो मान लीजिए उसने किसी पॉइंट पे काम करना स्टार्ट किया होगा और वो अभी तक कर रही है, और इसका जो ड्यूरेशन है वो चार साल है। तो देखिए चार साल गिनती आ गया, दो साल गिनती आ गया, तो इस टाइम पे हम फोर का यूज़ करेंगे। यानी कि वो पूरा अपना आंसर देगा, एग्जैक्ट आंसर, चार साल, पाँच साल, दो महीने। तो ये जो है ना, इसमें हम फोर का यूज़ करेंगे। अब देखिए जैसे चार, चार घंटे हुआ, four, four hours, two years हुआ, four two years, two weeks हुआ, यानी दो हफ्ते, फोर टू वीक्स। तो ये जो गिनती वाले होते हैं ना, जैसे चार साल, छः महीने, दो घंटे, सात घंटे, दो दिन, जिसमें गिनती आता है, जो उसका ड्यूरेशन निकाल के बताता है, उसमें हम फोर का यूज़ करते हैं। इसको कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझेंगे तो और अच्छा होगा। जैसे I have been working here 2019, मैं यहाँ 2019 से काम कर रही हूँ या कर रहा हूँ। मान लीजिए कोई आदमी है, वो 2019 से काम कर रहा है किसी कंपनी में, और ये 2023 है, यानी 2019 से लेके अभी तक वो काम कर रहा है, यानी ये इस पॉइंट पे काम करना स्टार्ट किया और इस पॉइंट पे वो अभी काम कर रहा है। तो क्या बता रहा है, यानी कि 2019 के पॉइंट पे उसने काम स्टार्ट किया और वो अभी तक कर रहा है। तो ये क्या है, ये पॉइंट ऑफ टाइम है, तो इसमें हम since का यूज करेंगे। She has been cooking food two hours, वो दो घंटे से खाना पका रही है। मान लीजिए ये कोई पॉइंट ऑफ टाइम है, यहाँ से उसने खाना पकाना स्टार्ट किया होगा और उसने इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अभी तक वो खाना पका रही होगी, और इसका जो ड्यूरेशन है मान लीजिए वो दो घंटे हो गया। तो देखिए, तो दो घंटे ड्यूरेशन निकल के आ रहा है, दो घंटे एग्जैक्ट ड्यूरेशन कि उसने कितने घंटे काम किया, कितने महीने काम किया, तो उस टाइम पे हम फोर का यूज करेंगे, since का यूज नहीं करेंगे।
ये देखिए, Sita has been dancing since या फोर मॉर्निंग, यानी कि सीता जो है वो सुबह से डांस कर रही है। तो देखिए सुबह से, ये टाइम का एक पॉइंट है, यानी सुबह से लेके अब तक वो डांस कर रही है, तो ये क्या है, पॉइंट ऑफ टाइम है। तो इस कंडीशन में हम क्या यूज करेंगे, जब पॉइंट ऑफ टाइम होता है सुबह से, शाम से, दोपहर से, तो इसमें हम क्या यूज करते हैं, since या फॉर। ऑब्वियस बात है कि हम since यूज करेंगे, फॉर नहीं, क्योंकि ये पॉइंट ऑफ टाइम को डिनोट कर रहा है। We have been playing cricket since या फॉर टू मंथ। ये देखिए, वे लोग दो, दो महीने से क्रिकेट खेल रहे हैं। तो देखिए दो महीना, ये क्या है, ड्यूरेशन है, एग्जैक्ट ड्यूरेशन है। तो इस कंडीशन में हम क्या यूज करेंगे, जब ड्यूरेशन आ जाता है दो महीने, चार हफ्ते, दो दिन, पाँच साल, सात साल, तो इसमें हम क्या यूज करते हैं, ड्यूरेशन के टाइम पे हम फॉर यूज करते हैं, since का यूज नहीं करते। They have been working here since या फोर इवनिंग, वह, वे लोग शाम से यहाँ काम कर रहे हैं। तो बताइए यहाँ फॉर का यूज होगा या since का। इवनिंग क्या है, टाइम का एक पॉइंट है, यानी इवनिंग में आपने कोई काम स्टार्ट किया और अभी तक कर रहे हैं, तो इसमें क्या यूज करेंगे, since, फॉर का यूज नहीं करेंगे। तो I hope आपको ये since और फॉर वाला कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं है इसमें, बस ये ध्यान रखना है कि since पॉइंट ऑफ टाइम के लिए यूज़ होता है और फॉर जो होता है वो ड्यूरेशन के लिए यूज़ होता है। ड्यूरेशन मतलब क्या, एग्जैक्ट आंसर, जैसे दो घंटे, पाँच घंटे, चार घंटे, आपको डायरेक्ट आंसर मिल रहा है। लेकिन कोई पॉइंट है सुबह से, शाम से, दोपहर से, बचपन से, 2019 से, 2020 से, तो ये क्या है, पॉइंट है, आपको एग्जैक्ट आंसर नहीं मिल रहा। तो उस टाइम पे हम क्या यूज़ करेंगे, since का। इसको मैंने कुछ एग्जाम्पल के माध्यम से समझाया भी है, तो ये I hope आपको क्लियर हुआ होगा। आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, कल से हमारा पास्ट tense start होगा, तो नेक्स्ट video पास्ट tense का होगा। Thank you.